हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका Exam Study पर। और ये हमारा जो वीडियो होगा इकोनॉमिक्स का जो सॉरी वोकैब्स का जो हमारा पहला लेक्चर होगा, और इसमें हमारे जो वोकैब्स होंगे वो जो हमारे NIFT के एग्ज़ाम होते हैं या फिर हमारे MBA के एग्ज़ाम होते हैं या फिर हम बोल सकते हैं जो बैंक क्लर्क या पीओ, उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि ये सब काफ़ी सारे टर्म्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं, उसकी हम बात करेंगे। तो इस लेक्चर में हम कॉल मनी मार्केट या शेयर मार्केट के जो टर्म्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से टर्म्स होते हैं। जैसे कि हमारा पहला है कॉल मनी। कॉल मनी क्या है? कॉल मनी में first call, second call, third call कौन-कौन सी होती हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। फर्स्ट कॉल की अगर हम बात करें, जैसे कि मान लीजिए कॉल मनी मैंने दस रुपये यहाँ पे ले लिया, तो फर्स्ट कॉल में अगर बात करेंगे तो जैसे यहाँ पे थ्री रुपीज़ फर्स्ट कॉल हो जाएगा और जो कॉल रेट होगा वो थर्टी परसेंट हो जाएगा, यानी कि टेन का थर्टी परसेंट, और जो हमारी कॉल मनी होगी वो हो जाएगी थ्री। सेकेंड कॉल में अगर हम बात करें, सेकेंड कॉल में मान लीजिए हमने फाइव रुपीज़ ले लिया तो कॉल रेट हमारा फिफ्टी परसेंट हो जाएगा और कॉल मनी फाइव। और ऐसे ही थर्ड कॉल में अगर मान लीजिए यहाँ पे टू रुपीज़, तो कॉल रेट जो होगा वो ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा और यहाँ पर जो हमारी कॉल मनी होगी वो हो जाएगी टू। तो आपको समझ में आया, यानी कि टोटल अगर हमने टेन लिया तो यहाँ पे थ्री हो गया और ये सेकंड में फाइव हो गया और थर्ड में टू, यानी कि फाइव थ्री एट और टू टेन, यानी कि टेन हमारा पूरा कंप्लीट डिवाइड हो गया। तो फर्स्ट कॉल में आपको पता चल गया ना, थ्री अगर हमने लिया तो कॉल रेट भी थर्टी परसेंट और कॉल मनी थ्री, और सेकंड में अगर फाइव लिया तो उसका कॉल रेट जो होगा फिफ्टी परसेंट हो जाएगा, कॉल मनी हमारी फाइव हो जाएगी। थर्ड कॉल में बात करेंगे तो कॉल रेट ट्वेंटी परसेंट, टू का ट्वेंटी परसेंट और कॉल मनी भी हमारी टू। नेक्स्ट है कि जो हमारा रेपो रेट होता है वो क्या होता है? Percentage of a premium, like if one company sell its share. अगर कोई कंपनी है और अपने शेयर अगर मान लीजिए बेचती है बारह के हिसाब से, अगर बारह के रेट के हिसाब से बेचती है तो उसका जो प्रीमियम होगा वो क्या होगा, दो रुपये, एंड रेपो रेट क्या होगा उसका ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, मान लीजिए बारह के रेट से अगर बेचती है तो जो उसका प्रीमियम होगा, प्रीमियम दो रुपये होगा और जो उसका रेपो रेट होगा वो ट्वेंटी परसेंट होगा। उसके बाद एक टर्म आता है एंटरप्राइज। एंटरप्राइज का मतलब क्या होता है? A firm of business where channels of the money flow are very few like trading. अगर ट्रेडिंग के दौरान जो हमारी मनी होती है फ्लो करती है उसको क्या बोलते हैं, एंटरप्राइज बोलते हैं। नेक्स्ट एक वर्ड बहुत यूज़ किया जाता है हुंडी। हालांकि हुंडी अभी भी यूज़ की जाती है और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में भी कभी-कभी यूज़ की जाती थी। तो एक क्या होता है, एक जैसे कि मान लीजिए आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं और आप किसी सीट, मान लीजिए इंदौर की आप ब्रांच में हैं और आपका मान लीजिए ट्रांसफ़र हो गया आप मान लीजिए कानपुर आ गए और सेम कंपनी की ब्रांच कानपुर में भी है, तो क्या हुआ कि मान लीजिए आप यहाँ पे जॉब करते हैं तो आपको अगर पैसे की नीड है तो आप कानपुर ब्रांच में जाएंगे और वहाँ पे आप बोल देंगे कि आपको पैसे की नीड है, तो ये जो कानपुर ऑफिस होगा आपको एक हुंडी जनरेट करेगा और एक रिसिप्ट जनरेट करेगा, तो उससे आपको क्या होगा, पेमेंट मिल जाएगी और फिर वो हुंडी वो वहाँ पे भेज देंगे कि हमने ये किया है, तो आपके पेमेंट से वो कट जाएगा। तो ये एक हुंडी होता है, यानी कि सीधे तौर पर अगर बात करें डेबिट नोट होता है and credit note and exchange certificate, ठीक है, डेबिट नोट बोल सकते हैं और credit note and exchange certificate उसी को बोलते हैं हुंडी। नेक्स्ट एक होता है जिसे बोलते हैं हम बुक बिल्डिंग। और बुक बिल्डिंग क्या होती है, book which are mentioned in account, जो बुक हम लोग अकाउंट को मेंटेन करने के लिए यूज़ करते हैं उसे कहते हैं बुक बिल्डिंग। जैसे कि लेजर, बही खाता वगैरह, कैश बुक हो गई, या फिर आप ये समझ लीजिए कि सेल्स बुक हो गई या परचेज बुक वगैरह, ये सारा कुछ हमारा क्या है, बिग बिल्डिंग, जो हमारा बुक बिल्डिंग होता है उसके अंतर्गत आता है। इसके बाद कुछ टर्म्स हैं, अगर हम जैसे बात करें पब्लिक लिमिटेड, आप पब्लिक लिमिटेड होते हैं जो, और इसमें जो पब्लिक के बीच जो शेयर इशू किए जाते हैं, शेयर्स वगैरह, तो उसे बोलते हैं पब्लिक लिमिटेड, ठीक है। और उसके बाद कुछ टर्म्स आते हैं जिसे इशू कैपिटल वगैरह बोलते हैं, इशू कैपिटल। और उसमें क्या होता है कि जो फुल अमाउंट होता है आप कैपिटल के तौर पर जो पेड करते हैं उसे इशूड कैपिटल बोलते हैं। और बाकी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगा। जैसे कि फॉरवर्डर क्या होता है, फॉरवर्डर की अगर हम बात करें तो जैसे कि जो भी चीज़ें किसी को बेचता है लाइक शेयर्स, जैसे कि अगर कोई शेयर किसी को बेचता है तो वो फॉरवर्डर होता है। और जो कैरी होता है वो किसे बोलते हैं, जो परचेस करता है शेयर वगैरह या कुछ भी चीज़, उसे कैरी कहते हैं। और यहीं पर एक पूरा वर्ड हमारा आता है जिसे बोलते हैं carry forward. Carry forward, carry forward जो वर्ड यूज़ किया जाता है, कैरी फॉरवर्ड का मतलब होता है जो यानी कि आप एक्सचेंज, यानी कि बदला, आपने देखा होगा कि इसके बदले ये चीज़ ले लिया, तो कैरी फॉरवर्ड एक पूरा कंप्लीट टर्म होता है। इसे बोलते हैं कि एक्सचेंज, यानी कि आप कोई चीज़ दे रहे हैं उसके बदले में आपको कोई चीज़ मिल रही है, तो उसको बोलने के लिए एक पूरा वर्ड आता है, इसे बोलते हैं कैरी फॉरवर्ड। और यहीं पर एक वर्ड आता है जिसे बोलते हैं जैसे कि सरचार्ज वगैरह, तो आप जानते ही होंगे सरचार्ज, जो एक्स्ट्रा चार्ज होता है, जैसे कि आप देखते हैं किसी चीज़ में जैसे four percent five percent extra charge होता है उसे सरचार्ज बोलते हैं, यानी कि उपकर जो उपव्यय वगैरह होता है उसे बोलते हैं, ठीक है। और एक हमारा वर्ड यूज़ किया जाता है जिसे बोलते हैं कैपिटल एडेक्वेसी रेशियो।
ये जो हमारा रिजर्व आप बोल सकते हैं या कैपिटल बोल सकते हैं उसके लिए यूज़ किया जाता है, जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है उसको बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा जिसे बोलते हैं इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है? और हाँ, जैसे कि रेवेन्यू जो होता है ना, रेवेन्यू जो हमारी टोटल इनकम होती है उसे बोलते हैं रेवेन्यू, ठीक है। रेवेन्यू कितना आया। और इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है? इन्फ्लेशन जो हमारा होता है it can be seen as a devaluation of money. जैसे कि इन्फ्लेशन यानी कि पैसे की जो वैल्यू है बढ़ रही है, इन्फ्लेशन उसे कहते हैं बढ़ोतरी के लिए। सेस क्या होता है? सेस एक कर होता है, एक तरह का टैक्स होता है जो लोकल लेवल पे या बोल सकते हैं आप लोकल सेस या उपकर जिसे बोलते हैं, छोटी मात्रा में लगाया जाता है लोकल लेवल पे आप बोल सकते हैं, वो टैक्स होता है हमारा सेस। लीबर क्या होता है? लीबर का फुल फॉर्म होता है, ये अक्सर पूछा जाता है, London inter bank offered rate, ठीक है। लीबर का फुल फॉर्म क्या है? L for London, E for inter, B for bank, O for offered, R for rate. And, uh, उसके बाद जैसे कि हमारी कोलेटरल या सिक्योरिटीज़ होती हैं, कोलेटरल किसे बोलते हैं, कोलेटरल सिक्योरिटीज़ क्या होती हैं? Property place as a guarantee for the repayment of loan, यानी कि अगर लोन का रिपेमेंट करना है तो उसके में जो गारंटी के तौर पर जो प्रॉपर्टी यूज़ की जाती है उसे कोलेटरल सिक्योरिटी बोलते हैं। और कोलेटरल साइड बाय साइड या पैरेलल एडिशनल बोलते हैं। शॉर्ट सेलिंग की बात करें तो जो अंडर सब्सक्रिप्शन होते हैं उसे हम शॉर्ट सेलिंग का, आ, नाम दे सकते हैं। शॉर्ट पोजीशन की बात करें, if underwriter fulfil the rest amount then it is the called short position. जो अंडर राइटर होता है अगर वो जो बची हुई अमाउंट होता है उसको क्या करता है, पूरा कर देता है, तो फिर वो हमें शॉर्ट पोजीशन कहलाता है। सोल्ड शॉर्ट क्या होते हैं? सो, जो हमारे सोल्ड शॉर्ट होते हैं वो अंडर सब्सक्राइब होते हैं, जिस जितने भी लोग काम वो सब्सक्राइब किया है जिन्होंने, वो हमारे सोल्ड शॉर्ट कहलाते हैं। और लैंडिंग चार्ज जो हमारा एक्स्ट्रा चार्ज लगता है उसे हम लोग लैंडिंग चार्ज करते हैं। और यहीं पर एक हमारा वर्ड यूज़ किया जाता है जीडीआर। जीडीआर और एडीआर। जीडीआर क्या होता है? जो हमारा जीडीआर होता है इसे बोलते हैं ग्लोबल डिपॉजिट रिसिप्ट, ठीक है, ये हमारा जीडीआर होता है। अब जो हमारा एडीआर होता है, एडीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? एडीआर को बोलते हैं एडिशनल डिपॉजिट रिसिप्ट, ठीक है। और एडीआर का एक और फुल फॉर्म होता है, एडीआर को बोलते हैं हम लोग अमेरिकन डिपॉजिट रिसिप्ट। तो एडीआर को हम लोग अमेरिकन डिपॉजिट रिसिप्ट भी बोलते हैं, एडिशनल डिपॉजिट रिसिप्ट भी बोलते हैं, ठीक है। और जो हमारा एसटीडीआर होता है जिसे शॉर्ट टर्म के लिए बोलते हैं, शॉर्ट, शॉर्ट टर्म डिपॉजिट जिसे बोलते हैं, और सॉरी ये टर्म है शॉर्ट टर्म डिपॉजिट रिसिप्ट, इसको बोलते हैं, ठीक है, एस टी डी आर को। एक वर्ड आता है हवाला। हवाला क्या होता है? हवाला तो आपने अक्सर देखा होगा, न्यूज़ में आता रहता है। हवाला होता है टू बाईपास फॉरेन एक्सचेंज, यानी कि जो पैसा होता है हम किसी दूसरे कंट्री में भेजते हैं या वहाँ से मंगाते हैं बाईपास के थ्रू, यानी कि इलीगल तरीके से, उसे हम लोग बाईपास बोलते, वो हवाला बोलते हैं। फिर नेक्स्ट वर्ड आता है कन्वर्टिबिलिटी। कन्वर्टिबिलिटी मतलब क्या होता है? कन्वर्टिबिलिटी का सीधा सा कॉन्सेप्ट होता है जिसे बोलते हैं जैसे कि in comparison to reserve what is the position of currency, या आप बोल सकते हैं सीधे तौर पर कि जैसे कि मान लीजिए आपके पास रिजर्व करेंसी है एक लाख रुपए, ठीक है, रिजर्व करेंसी आपके पास एक लाख रुपए की है और उसमें आपने अस्सी हज़ार रुपये जो है उसको, जो आपके पास रिजर्व है वो मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए है, जो रिजर्व है वो एक लाख रुपए है, ठीक है, और जो करेंसी आपके पास है वो अस्सी हज़ार रुपये है। तो ये फुली कन्वर्टेबल इसको नहीं बोलते हैं, लेकिन अगर करेंसी हमारी एक लाख रुपए होती तो फिर हम इसे फुली कन्वर्टेबल बोल सकते थे, ठीक है। तो I hope ये सारे टर्म्स आपको समझ में आए होंगे। ओके, थैंक यू गाइस, ये हमारा पहला लेक्चर था और इससे मिलते जुलते कई सारे टर्म्स जो अक्सर पूछे जाते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और पढ़ते रहिए और घर पर रहिए।